Hello friends, welcome to Ajeet study centre. तो आज के इस वीडियो में हम लोग हिन्दी व्याकरण में विशेषण को सीखने वाले हैं। तो आप इस वीडियो को बिना स्किप किए पूरा अंत तक ध्यान से देखिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को। तो सबसे पहले हम लोग विशेषण का परिभाषा को समझेंगे। तो देखिए, प्रश्न है विशेषण से क्या समझते हैं, यानी कि विशेषण की परिभाषा। तो देखिए, विशेषण की परिभाषा होती है जो शब्द संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बताते हैं। जो शब्द संज्ञा या सर्वनाम की क्या करते हैं, विशेषता बताते हैं या उनके गुण के बारे में बताते हैं, तो उसे विशेषण कहा जाता है। जैसे कि लाल घोड़ा, काली कमीज, उजला पैंट। तो यहाँ पर क्या है, यहाँ पर जो लाल शब्द का प्रयोग किया गया है वो घोड़ा का विशेषता बताया जा रहा है कि घोड़ा जो है वो लाल रंग का है। उसी तरह से यहाँ पर जो संज्ञा है कमीज, वो कमीज का विशेषता बताया जा रहा है कि कमीज जो है वो काली है। उसी तरह से यहाँ पर पैंट संज्ञा है और पैंट का विशेषता बताया जा रहा है कि पैंट का रंग जो है वो उजला है। ठीक है, तो ये हो गया विशेषण, लाल, काली, उजला, ये सब विशेषण है। नेक्स्ट हम लोग समझते हैं प्रविशेषण किसे कहते हैं। प्रविशेषण किसे कहते हैं, तो इसका परिभाषा है जो शब्द विशेषण की विशेषता बताते हैं उसे प्रविशेषण कहते हैं। देखिए यहाँ पर क्या है कि प्रविशेषण का परिभाषा होता है कि जो शब्द विशेषण की ही विशेषता बताते हैं उसे प्रविशेषण कहते हैं। जैसे कि बहुत तेज घोड़ा, यानी कि देखिए अगर हम बहुत को यहाँ पर अगर हम ढक देते हैं तो क्या हो जाएगा, तेज घोड़ा, यानी कि घोड़ा का विशेषता बताया जा रहा है कि घोड़ा का घोड़ा जो है वो तेज है। ठीक है, घोड़ा तेज है। अब यहाँ पर देखिए इसके पहले बहुत शब्द जुड़ गया, तो बहुत यहाँ पर क्या कर रहा है, तो ये जो बहुत शब्द जो है वो विशेषण का ही विशेषता बताने लगा कि ये जो घोड़ा है वो तेज तो है लेकिन तेज नहीं, वो बहुत तेज है। ठीक है, तो ये हो गया यहाँ पर प्रविशेषण। तो यहाँ पर देखिए इस जो बहुत तेज घोड़ा जो वाक्य है इसमें तेज जो है वो विशेषता बता रहा है और बहुत शब्द विशेषण की विशेषता बता रहा है, अतः ये जो बहुत शब्द है वो प्रविशेषण है। बहुत शब्द क्या है, प्रविशेषण। चलिए अब हम लोग जानते हैं विशेषण के भेद के बारे में। तो देखिए विशेषण के चार भेद होते हैं। पहला कौन है, तो पहला है गुणवाचक विशेषण। गुणवाचक विशेषण किसे कहते हैं, देखिए इसका परिभाषा है जिस शब्द से संज्ञा के गुण, अवस्था और धर्म का बोध हो उसे गुणवाचक विशेषण कहते हैं। यानी कि जिस शब्द से संज्ञा का गुण का बोध होता हो, उसका अवस्था का या उसके धर्म का बोध होता हो, तो उसे कहते हैं गुणवाचक विशेषण। जैसे कि काली घोड़ी, लाल लगाम, सपाट चेहरा, तो ये सब जो है वो क्या कर रहा है, तो ये जो है वो गुण के बारे में बता रहा है, तो इसको कहेंगे गुणवाचक विशेषण। नेक्स्ट है परिणामवाचक विशेषण। परिणामवाचक विशेषण क्या है, तो जिस शब्द से किसी वस्तु की नाप तौल का बोध हो, यानी कि नापने और तौलने का बोध हो, तो उसे कहते हैं परिमाणवाचक विशेषण। परिमाण होना चाहिए था यहाँ पर, सही है, ठीक है, परिणाम नहीं होगा, परिमाण होगा। जैसे कि कुछ किलो दाल, कुछ अनाज, तीन लीटर दूध, तो इससे क्या है, देखिए कुछ किलो दाल यानी कि यहाँ पर नापने तौलने का बोध हुआ, कुछ अनाज यानी कुछ अनाज हम लोग नापते तौलते हैं, तीन लीटर दूध यानी कि दूध को जब नापा गया तो तीन लीटर हुआ, तो ये हो गया परिमाणवाचक विशेषण। नेक्स्ट है थर्ड में संख्यावाचक विशेषण। संख्यावाचक विशेषण क्या होता है, तो जिस शब्द से संज्ञा या सर्वनाम की संख्या का बोध हो, संज्ञा या सर्वनाम की संख्या का बोध हो, उसे कहते हैं संख्यावाचक विशेषण। जैसे कि चार आदमी, आठ दिन, तीसरा लड़का, तो ये सब में देखिए चार, आठ, तीसरा, ये सब क्या है, संख्या है। तो जब संख्या का बोध होगा तो उसे कहेंगे संख्यावाचक विशेषण। नेक्स्ट है सार्वनामिक विशेषण। तो सार्वनामिक विशेषण क्या होता है, तो जो सर्वनाम शब्द संज्ञा से पहले आकर विशेषण का काम करते हैं उसे सार्वनामिक विशेषण कहते हैं। यानी कि जो शब्द संज्ञा से पहले आकर के उसमें जुड़ जाते हैं और विशेषण का काम करते हैं तो उसे क्या कहते हैं, सार्वनामिक विशेषण। जैसे कि यह लड़का, यानी कि लड़का क्या है, संज्ञा है, और उसके पहले कौन सा शब्द जुड़ गया, यह, तो यह क्या हो गया, सार्वनामिक विशेषण। फिर है वह स्कूल, स्कूल संज्ञा है और इसके पहले वह जुड़ गया तो ये सर्वनामिक विशेषण हो गया। फिर है वह फकीर, फकीर के पहले वह जुड़ा तो वह हो गया सर्वनामिक विशेषण। तो फ्रेंड्स I hope कि आपको विशेषण अच्छे से समझ में आया होगा। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो आप इस वीडियो को लाइक करें और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।